एशियाई शेर के धर में नीचे की तरब जूलती खाल उसे जनेटिकली अफरीकी शेरों से अलग पहचान देती है कभी तकरीबन पूरे एशिया और यॉरोप पर इनका राज्था आज ये सिर्फ भारत में बचे हैं गुजरात के इस हिस्से में अपनी किस्म के ये आखरी शेर है कई मामलों में ये भी अफरीकी शेरों जैसे ही है ये भी जुंड बना कर रहते हैं और सामबर जैसे बड़े शिकार ये मिलजुल कर ही करते हैं सामबर का वजन साड़े 400 किलो तक हो सकता है इन दोनों शेर्मियों ने शिकार की खास तरकीब निकाली है एक शिकार को पकड़ेगी वो शिकार के ज्यादा से ज्यादा नस्दीक रहते हुए मौके का इंतजार करेगी दूसरी, शिकार को घेरने के लिए दूसरी तरफ से आएगी और शिकार को पहली शेर्मियों के तरफ जाने पर मजबूर कर देगी तरकीब अच्छी है पर इसकी कोई गारेंटी नहीं कि वो काम्याब रहेंगी शेरों की बड़ती आबादी से खुद उनका जीवन कठिन हो गया है हर शेर को अपना इलागा चाहिए इसलिए इनके आपसी जगड़े बढ़ते जा रहे है सिर्फ पंद्रा सब वर्ग किलोमीटर में फैला गेर फॉरेस्ट इतने सारे इशियाई शेरों के लिए काफी नहीं है दबंग शेर बाकी शेरों को जंगल के बाहर ख़देर देते हैं वहां जहां उनका पाला इनसान से पड़ता है इन चारों शेर बच्चों का बाप अपना इलाका बचाते हुए मारा जा चुका है ये भी मारे जाते अगर वहां से जान बचा कर ना भागते कई लोग सोचते हैं कि उनके मवेशी सिर्फ इसलिए मारे जा रहे हैं क्योंकि आसान शिकार के लिए शर्णार्थी शेर काउं की तरफ आने लगे हैं पर हकीकत कुछ और है सूरज डूबा तो ये नौजवान शेर जंगल की हद लांगने निकल पड़े एक धर्मल कैमरे की मदद से हम घोपा नेरे में भी इनकी सारी हरकतें देख सकते हैं जंगल की हद है ये सड़क जिसे ये बेहिचक पार कर जाते हैं देखते ही देखते वो एक गाउं के खेतों में दाखिल हो जाते हैं शेरों के गुप्त संसार की ये एक अनूठी जलक है रात के संनाटे में शेरों को इतनी दूर से भी लोगों के आवासे सुनाई दे रही है एक काम्याब शिकार के लिए जरूरी है कि शेरों को हलकी से हलकी आवास भी सुनाई दे जाए क्योंकि हर आवास में होती हैं सरूरी जानकारिया गाउं की गलियों में कुट्टे घूम रहे हैं भैसे अपने स्थान पर आराम फर्मा रही हैं और आवारव मवेशी यहां-वहां भटक रहे हैं जब तक कुट्टे जाग रहे हैं शेरों की भलाई गाउं से दूर रहने में ही है लिहाजा शेर यहां से आगे बढ़ जाते हैं यहां से 20 किलोमीटर दूर के गाउं में एक बड़ा शेर किसी के मवेशी को मार गया है कौन जाने वो इसे खाने लोटेगा कि नहीं क्या पता वो आसपास ही कहीं आराफ कर रहा हो पर थर्मल कैमरे से भी उसका कोई सुराग नहीं मिल रहा लेकिन इस बात से ये गाउं वाले ज़रा भी परिशान नहीं लग रहा है मारे गए मवेशी के पास ही एक परिवार अपना खाना खा रहा है बहराल खेतों के उस तरफ से एक बड़ा सा शेर काउं की तरफ ही आ रहा है खाने का मज़ा लेते परिवार को एहसास ही नहीं है कि उन पर किसी खूखार शिकारे की नजरे है ग्यारा बजे तक गाउं की सारी बत्तियां बुझ जाती है अप शेर अपनी दावत का मज़ा लेगा घर का मालिक बहार आता है तो जंगल के राजा को अपने आंगन में मौजूद पाता है बातो बातो में पूरे गाउं को खबर हो जाती है शेर को देखने पूरा गाउं भागा आता है पर बिना किसी हिवाज़त के शेर के सामने जाना तो निरा पागल पन ही होगा दक्षरी गुजरात के गाउं में बड़ा सा शेर आया तो गाउं वाले भी बिना कोई हत्यार लिये उसे देखने पहुँच गए पर जंगल के राजा ने उन्हें मूही नहीं लगाया वैसे उन्हें डराया भी नहीं उसने भीड ने भी उसके लिए वही आदर दिखाया करा है लिए लिए ज्यार चाहरा है करो ल कर लाओ भीड़ मूही उन्हें जरा कोई है जब पेट भर खाकर शेर जाने लगा तो बहदुर गाउंवाले उसकी एक आखरी जलक पाने को पीछे-पीछे हो लिये और फिर जिन्दगी उसी ठर्डे पर लौट आई हैरानी ये है कि मारे गए मवेशी का मालिक उत्ते जित नहीं था मेरी बेटी यहां सो रही थी और मेरी मार पिताजी यहां सो रहे थे और मैं यहां सो रहा था जमीन पर यहां पर इस आदमी ने शेर को बैल मारते हुए देखा था बैल वहां गौशाला में बंधा था वो बहुत डर गया था और इधर उधर भाग रहा था वो रसी तोड़कर भाग जाना चाहता था तब ही शेर में उस पर हमला किया और उसे मार डाना शेर गाउ में आते जाते रहते हैं गाउ के बड़े लोग उनसे नहीं डरते हैं लेकिन हमें सावधान रहना पड़ता है क्योंकि आम मवेशी और हमारे बच्चे भी रहते हैं और उनकी सुरक्षा जरूरी है गाउ के लोग बहुत खुश थे वो गाउ में आए शेर को देखकर वाकई बहुत खुश थे वज़ा ये थी कि उन्हें शेर को देखने के लिए कहीं और नहीं जाना पड़ा था अराम से घर में बैठे बैठे ही उसे देख सकते थे गुजरात के ये लोग भी कमाल के बहादुर हैं जो शेर जैसा पड़ोसी पाकर खुश है कोई और देश होता तो अपने मवेशियों के शिकारी को लोग कब कमार गिराते फिर ये लोग इतनी सहस्ता से यूँ बेपरवा क्यों बैठे हैं ये सवाल उठना लाजमी है क्योंकि गए दिनों में शेर और इंसान के बीच एक तकलीव देरिश्टा हुआ करता था एक वक्त था शेर तकरीबन पूरे एशिया और यूरप में पाई जाते थे आज ये सिर्फ इसी जगें सिमट कर रह गए हैं हर जगें राजाओं और नवाबों से लेकर देहातियों तक ने इनका इतना शिकार किया कि शेरों का वंश मिटने तक बहुच चुका था बीस्वी सदी आधी गुजरने तर भारत के बाहर इनका नामों निशान मिट गया भारत में भी ये सिर्फ बीस के करीबी बचे थे लेकिन फिर जूनागर के नवाब ने शेरों के शिकार पर रोक लगा कर इने खत्म होने से बचा लिया आज भारत में पास्सो से भी ज्यादा जंगली शेर है इसे कहते हैं वंश रक्षा आज गिर फॉरिस्ट में जिन्दगी की अच्छी चहल पहल है शेरों के लिए यहां भरबूर शिकार है दोर डंगर दूर रहने से जंगली जिन्दगियां भी खुब खिली है चीतल पहले से दस गुना ज्यादा हो गए है सांबर पांच गुना जंगली शूकर और भारत की सबसे बड़ी अंटिलोप नील गाए तीन गुना फिर तो यहां शेर के लिए शिकार की बहार होनी चाहिए पर यही धारना तो गलत है दरसल जानवरों की भरमार हो तो शिकार करना और मुश्किल हो सकता है भोजन की तलाश में लंगूर और चीतल अक्सर साथ साथ ही गूमते है दूर से शेर को आते देख ये लंगूर और बंदर शोर मचाकर चीतल को खबरदार कर देते है और शेर के लिए यहां ये अकेली दिक्कत नहीं है गाने जंगल में शेर के लिए दूर तक देखना मुश्किल होता है पर सुनना आसान इस शेरनी को बहुत फूंक फूंक कर कदम रखना होगा दीरे दीरे आगे बढ़ना होगा ये बहुत सबर से दबे पाउं शिकार के एक दम करीब पहुचेगी तब ही एक छपटे में उसका काम तमाम कर पाएगी पर गरीब आते आते मौका हाथ से निकल गया गेर फॉरेस्ट में शेरों की सबसे बड़ी तिक्कत है ये सूखे हुए पत्ते जो पूरे जंगल में बिछे रहते हैं और खरखरा कर शिकार करना दूबर कर देते हैं यहाँ साल भर में सिर्फ 600 मिलिमीटर बारिश होती है और बारा में से नौ महीने जंगल सूखा बड़ा रहता है यहाँ शिकार मिलना इतना मुश्किल हो गया है कि भूखे शेर एक दूसरे को ही मरने मारने पे उतारू रहते हैं इलाका हधियाने के लिए शेर जुन्डों में सबर्दस्त जंगे चुड़ी रहती है जंगल में जखमी शेर आम दिख जाते हैं तेंदुए भी इसका शिकार बंदे हैं मुकाबले में कोई भी हो शेर उसे बरदाश्ट नहीं करता झाल एक वक था जब ये पूरा जंगल तेदुओं का इलागा था पर आज उन्हें यहां से ख़देर दिया जाता है एशियाई शेव गीर के जंगल से बाहर आ रहे हैं तो सिर्फ इस लिए नहीं क्योंकि ये जंगल इतने सारी शेरों के लिए छोटा पड़ रहा है अभी बहुत दिन नहीं हुए जब मालधारी लोग यहां अपने मवेशी चराने आया करते थे शेर मवेशियों को भी वैसे ही मार खाते थे जैसे जंगली जानवरों को उनके शिकार ज्यादा तर बूरे और बीमार पशू होते थे गुजरी सदी में शेरों की जिन्दगी ज्यादा तर इन मवेशियों के भरों से ही कट रही थी आज ज्यादा तर मालधारी जंगल छोड़कर 21 सदी के शेरी भारत की जिन्दगी अपना चुके हैं पर मालधारी लोगों का मानना है कि उनके पीछे पीछे शेर भी जंगल से बाहर चले आए हैं पिछले कुछ अरसे में शेरों की तादाद संरक्षित जंगल से ज्यादा जंगल के बाहर बढ़ी है आज पूरे दक्षणी गुजरात में शेर पाई जा रहे हैं यहां शेर और आदमी के बीच बड़ा अनूठा सा रिष्टा बन गया है यहां शेर समाज का समानित सदस्य है उसकी खास हिवाज़त की जाती है वारिस्ट रेंजर्स ने दो शेर्नियों को लुभा कर खुले में लाने के लिए एक मरा हुआ मवेशी डाल रखा है उनका ख्याल है कि एक शेर्नी की टांग तूट गई है गुचरात में बीमार शेरों पर बंदूग चलाई जाती है पर उन्हें बारने के लिए नहीं बलकि उन्हें ट्रेंकुलाइजर डार्ट से बेहोश करने के लिए जंगली जानवरों को बचाने वाली टीमें यहां दिन रात काम करती है दुनिया में सिर्फ 500 एशियाई शेर हैं इसलिए एक एक शेर अनमोल है वो उसकी हालत का अंदाजा लगाते हैं और तै करते हैं कि उसे अभी और इलाज की जरुवत है रिस्की सेंटर में गायल शेरनी भी वहीं पहुच जाती है जहां दूसरे खूखार जानवर अपना इलाज करवा रहे है यह शेरनी एक कुए में गिर पड़ी थी और टूपते टूपते बची है यहां वो शेर शेरनी भी हैं जो बीमार नहीं है लेकिन जिने पब्लिक के सुरक्षा के लिए यहां रखा गया है इस शेरनी ने एक आदमी को मार डाला था अब ये और इसके दो गुस्यल बच्चे तब तक यही रहेंगे जब तक कि टीम इनके बविश्य के लिए प्लैन नहीं बना लेती ये टीम सिर्फ शेरों को ही नहीं बचाती बलकि लोगों को भी ये सीखने में मदद करती है कि इन परभक्षियों के पडोस में सुरक्षित कैसे जिया जाए यहां हर कहीं शेरों की निशानिया है वन विभाग के ट्रैकर्स शेरों की एक-एक हरकत पर नज़र रखते हैं जश्मदीत कवाब बताते हैं कि गई रात यहां कैसा हंगामा हुआ था और दो शेर एक समूचा बड़ा मवेशी खा गए गाओ के शेर दिल लोग शेरों से कुछी मीटर दूर खड़े तमाशा देखते रहे और शेर खापी कर उचाला होने से पहले ही चुपचाप चले गए यहां ना शेरों को मारा जाएगा ना कोई बतला लिया जाएगा पर वन विभात के लिए ये जानना ज़रूरी है कि शेर कहा है और अब उनकी मंशा क्या है शेर के पंजओ के निशानों का पीछा करते करते ट्रैकर्स खेतों के बार एक झारी दार जगे पर पहुँचाते हैं गाओं से बस एक किलो मीटर दूर इन झारीयों की छाया में उन्हे वो दोनों शेर आराम करते मिल जाते हैं खाने के बाद शेरों को पानी भी पीना होता है और यहां आसपास बस यही एक तालाब है जहां मवेशी पानी पीते हैं लेकिन यहां तो पहले से ही शेरनिया अपने बच्चों के साथ बैठी है इन बच्चों की जान खत्रे में हो सकती है पैरों में काटे चुमने के कारण लंगडाती दोनों शेरनिया अपने असहाई बच्चों के साथ मश्बूरी में खुले में निकल आई है लगता है यह इनी शेरों के बच्चे हैं वरना ये अब तक इन्हें खा चुके होते ये पानी अब सबका साचा है दो शेरनियों का चार बच्चों को पाल बोस कर बड़ा करपाना बहुत बड़ी काम्याबी है और किसी गाउं के इतना करीब रहकर ये करपाना तो चमतकार ही है यहां इनसान शेरों के पड़ोसी है ये शेर जंगल से आए शरणार्थी नहीं माने जाते ये उनका घर है पर यहां ये जीएंगे कैसे वो भी इतने छोटे बच्चों के साथ ज्यादा तरशेर खास कर इनसान के पड़ोस में रहने वाले शेर रात में ही चुस्त और व्यस्त रहते हैं स्पेशल नाइट कैमरा भारत के इन शेरों का अनोखा नजारा दिखाते हैं दिन ढलने के घंटो बात तक शेर सोई रहकर दिन भर तपे तन को ठंडा करते हैं मगर रात के दस बजे के आसपास नन्य बच्चों की दुनिया देखने की इच्छा जगती है अब माहौल ठंडा भी है और घूमने के लिए सुरक्षित भी मा बच्चों को अपने पीछे आने के लिए पुकारती है और सब में रोट की तरफ चल पड़ते हैं लेकिन यहां के खेतों में जाने के बजाए यह सब सडक के रास्ते अगले गाउं की तरफ दक्षिनी गुजरात की एक सडक पर एक शेर परिवार पक्की सडक से एक गाउं की तरफ बढ़ा जा रहा है वो ठिटक कर सुनते हैं कि कहीं किसी शिकार की आहट तो नहीं या फिर उनके बच्चों के लिए कोई खत्रा तो नहीं गारी के आवाज सुनते ही शेर सडक के किनारे उगी जाडियों में गुम हो जाते हैं शेरों को इसी गाउं में आना था लेकिन शेर के नन्ने बच्चों के लिए ये जगें ठीक नहीं है यहां मवेशियों की बेशक भरमार है मगर शेर के बच्चे कुत्तों का शिकार बन सकते हैं कुत्ते शेरों को देखते ही भौख भौख कर पूरे गाउं को खबरदार कर सकते हैं फिलहाल मवेशी सुरक्षित हैं मज़े की बात ये है कि कुट्ते खत्रा भाब कर इखटे तो हुए है पर खत्रा उन्हें शेरों से नहीं तेंदूओं से है जो उनके सबसे बड़े शिकारी है गाउं के बाहर चिंकारे कुट्तों से बेखौफ खेत चरते है जंगली शुकरों के जोंड अभी अभी बोई खेत उजार खाते है और नील गाए तो हर दरब दिन जाती है शिकार के लिए इस से अच्छी जगे क्या होगी पर शेरों के नन्ने बच्चे यहां भी बड़ी आसानी से किसी का शिकार बन सकते हैं ये एक दूसरे जुनका नौजवान शेर है परचाननी रात में नील गाए उसे दूर से ही देख लेती है और एक सुरक्षि दूरी बनाए रखती है इस शेर की उम्र अभी सिर्फ 18 महीने की है कच्चे उम्र का शेर अभी घात लगाकर शिकार करने का हुनर नहीं सीख बाया है शिकार ना मिला तो वो मायूस होकर चला गया शेर्णियों और उनके बच्चों को भी यहां खाने को कुछ नहीं मिला कई भूके पर बक्षी और मुर्ता खोर भी यहां भटक रहे हैं ऐसा धारीदार लकर बगगा बहुत कम देखने में आता है यह मुर्ता खोर बड़े शर्वीले होते हैं और मुर्ता जाननर की गंद बहुत दूर से ही सूंग लेते हैं शेरों की जूठन इनके जीने का बड़ा साहरा है यह यहां जंगल से भाग कर नहीं आया यह यहां के लोगों के बीच रहने वाला प्रानी है यहां गोल्डिन सियार भी बड़ी तादाद में पाई जाते हैं लीजिए नादान बच्चे अपने से कहीं बड़े लकड़ बगगे को मारने चले हैं दिन में सियार कहीं दुम दबाए दुपके रहते हैं पर आज राग हर कहीं सियार ही सियार दिखाई दे रहे हैं। आखिर कार लकर बग्गे को एक मरा हुआ जानवर मिली गया, पर इसे पता है कि मुसीबत भी बस आती ही होगी। शेर की खुराक का एक प्याई हिस्सा भी मुर्दा जानवरी होते हैं। लकर बग्गे की भलाई इसी में है कि अपना भोजन कहीं और ले जाकर खाए। सियारों को एक और मुर्दा जानवर मिल गया है। पर इन बेचारों की किसमत में फिल हाल खाना खाना नहीं लिखा। जाने कहां से ये शेर निया धम की और उनका खाना खोध हड़ापकर खाने लग गई। पर एक बार में 20 किलो तक ही तो खाएगी। सियारों और लकडबगों के लिए उसके बाद भी बहुत कुछ बच जाएगा। जब रात होती है तो इन खेतों का एक नया ही रूप सामने आता है। लगता है जैसे ये एक भारतिये सरिंगेटी हो जो सिर्फ रात के वक्त ही दिखाई देती है। तब यहाँ ये बड़े-बड़े मांसाहरी जानवर ऐसे विचरते हैं जैसे हमेशा से यही रहते आए हो और इनसान की संगत में रहना इनके लिए बड़ी सहज बात हो। ये बात कितनी भी अजीब क्यों ना लगे पर फिल हाल ये शेरों का ही देश है। आदम खोर शेर्नी को पकड़ने के दो हफ़ते बाद उसका फैसला हो गया। पता चला कि चार लोगों ने अचानक उसके पास आकर उसे चौका दिया था। वो अपने बच्चों के लिए डर गई और उन पर तूट पड़ी। उसने एक आदमी को मार डाला पर उसे खाया नहीं। इसलिए फैसला किया गया कि वो इंसानों के लिए खतरा नहीं है। उसे आजाद किया जा सकता था पर किसी और इलाके में जहां आबादी कम हो। ये हादसा किसी और देश में हुआ होता, तो इस शेरनी को कपका मार दिया गया होता। स्थान ये लोगों को शेर कुबूल है, इसके बावजूद कि वो कभी-कभी उनके मवेशी खा जाते हैं। यहां तक कि अगर कभी वो किसी इनसान को भी मार डाले, तो यहां उन्हें सजाय मौत नहीं दी जाती। जानवर के लिए इनसान का इससे बड़ा बलिदान और क्या होगा। यह इन्ही लोगों का हौसला और इनसानियत है जो शेरों के पड़ोस में उनसे मिल जुल कर रह रहे हैं। गेरवन के बाहर का लैंड्सकेप किसी मुजैक जैसा है, जो बिलकुल सवाना जैसा लगता है, जो कभी शेरों का मूल निवास हुआ करता था। यहां यह सब भी हुआ करते थे। पैंटिलोब, हेरन, और मवेशी। दोबहर बाद, यह शागाहारी जानवर भी अपने छिपने के ठिकानों से बाहर निकलते हैं। और चल पड़ते हैं रात में उजाडी गई फसलों को खाने के लिए। रह चलतों के लिए ये एक खुबसूरत नजारा है, पर किसानों के लिए जी का जनजाब है। गेहूं की अभी-अभी फूटी कोपले इने बेहप पसंद है। और तिल के लहलाहते खेद देखकर इनके मूह में पानी आ जाता है। पहले ये शागाहारी जानवर यहां बेखौफ चरा करते थे, पर अब शेर भी यहां पहुँच गए है। वनवे भाग के ट्रैकर्स, खेतों और गाउंस से गुजरे शेरों के एक बड़े जुंड के पंजों के निशानों के साहरे उनका पीछा कर रहे हैं। निशान एक तीले पर जाकर खत्म होते हैं, जहां शेर दोपहर की जपकी लेने के बाद जागने लगे है। डूपदे सूरज की रोशनी में ये रात के शिकार की योजना बना रहे हैं। ये आसपास के खेतों और गाउं पर नज़र दोड़ा कर अंदाजा लगा रहे हैं, कि आज इने कहा शिकार मिल सकता है। अंदेरा हो जाता है, तो चड़ने वाले जानवरों के जुन्ड के जुन्ड चारे की तलाश में निकल परते हैं। किसान भी निकल परते हैं, खेत उजानने आए हिरनों को डरा कर भगाने के लिए। पर इस अमावस की रात में उन्हें हिरन दिखने मुश्किल है। घुबंदेरे में दूर से शिकार को देख बाना शेरों के लिए भी उतना ही मुश्किल है। आज तो कानों के भरों से ही शिकार करना पड़ेगा। और इसमें शेरों का मददगार बनेगा। इंसान। किसान आवाजें निकालकर हिरनों को ढूनते हैं। टोच की लाइट में चमकती हिरनों की आखें उन्हें दिखाई दे जाती है। अब किसान को बस इतना करना है कि हिरन को अपने खेट से बाहर खदेर देना है। जो अक्सर पडूस के खेट में जाकर चड़ने लगते हैं। और यहां से तीन किलोमीटर दूर मौचूद शेर के लिए तो यह आवाजें जैसे दावत का बुलावा है। वो सब वहीं चल पड़ते हैं जहां से किसानों की आवाजें आ रही है। चार शेर निया और उनके आठ बच्चे। शेर इन खेटों के चप्पे चप्पे को पहचानते हैं। इन किसानों की आवाजों से उन्हें अपने मतलब की पूरी जानकारी मिल चुकी है। वो सदे कदमों से दबे पाउं शिकार की तरफ चल पड़ते हैं। यहां सूखे पत्ते भी नहीं है जो खरखरा कर हिर्णों को साबधान कर दें। हिर्णों को शेर की गंद मिल चुकी है। पर तारों की रोश्णी में उन्हें इतना नहीं दिख पा रहा है कि वो सही दिशा में भाग कर जान बचा सके। यहां शेर हिर्णों को ऐसे घेर रहे हैं। जैसे कभी खुले घास मैदानों में घेरा करते थे। आज शेर्णिया शिकार पकड़ेंगी। और उनके बच्चे शिकार को दोड़ा दोड़ा कर उनकी तरफ हाकने का काम करेंगे। शेर्णिया खेत के सिरे की जाड़ियों में खात लगाए छिप चुकी है। जाल पूरी तरह बिच चुका है। नन्ने बच्चों को छिप कर शिकार करना अभी नहीं आया है। इसलिए वो खुलम-खुला हेर्णों की तरफ बढ़ने लगते हैं। वो बड़ी बेपरवाही से उन्हें छुपी हुई शेर्णियों की तरफ हाक रहे हैं। मरते हुए चीतल की आखरी पुकार सुनकर शेर्णियों की आज के खाने का इंतिजाम हो चुका है। सबसे पहले सबसे ताकतवर शेर्णियों के बच्चों को खाना खाने का मौका मिलता है। बार पेट खाने के बाद। जुनके सारे शेर्णियों वहीं खेत के पास ही आराम करने लगते हैं। ये द्रिश्य कभी कभारी देखने को मिलता है। और ये नतीजा है कई दश्कों के सन्रक्षण का। जल्दी ही किसान भी यहां बहुत जाते हैं। वो आसपास मौजूद शेरों से बिलकुल बेखौफ है। और खोश है कि शेरों की बदालर इन्हें फसल उचाडने वाले हिर्णों से मुक्ति मिल गई है। बड़ा अनोखा है ये रिष्टा। गुजराच से जीवन दान पाई ये शेर, जिन खुले मैदानों में सबसे पहले जन्मे थे, वही का शिकार का तरीका वो यहां भी आजमा रहे हैं। बस घास के मैदानों की जगहें, यहां इन्सान के आदुनिक खेतों ने ले ली है। पूरे दक्षणी गुजरात में ऐसे नजारे तिन बादिन बढ़ते जा रहे हैं। हजारों बरसों के सुल्मों और जड़्मों के बाद, आखिरकार इनसान और शेर ने अपने मद्भेद मिटा दिये हैं। कम से कम अभी के लिए तो। नतीजा ये है कि आज गुजरात में गिर फॉरिस्ट के बाहर बहुत दूर दूर तक शेर पाई जा रहे हैं। इनका इलाका आज 20 हजार पर किलो मीटर तक फैल रहा है। शेर जो कभी गिंती के सिर्फ बीस ही रह गए थे और विलुप थोने की कगार पर पहुँच गए थे आज उनके पंजो के निशान हर कहीं देखे जा सकते हैं। एशियाई शेर की गुजरात में शांदार वापसी हो चुकी है।